साइस कूप SUV टाटा कर्फ टाटा कर्फ हमें तीन स्पेसिफिकेशन्स में देखने के लिए मिलेगी ईवी, पैट्रोल और डीजल ईवी में इसकाड़ी का प्राइस हमें 20 लैक्स के आसपास का देखने के लिए मिलेगा और पेट्रोल डीजल में इस काड़ी का प्राइस 10 लैक से लेके 18 लैक से लेके 18 लैक से तक का रहने वाला है EV में इस काड़ी के अंदर हमें एक 40 किलोवट आवर का लिथियमाइन बैटर पैक देखने के लिए मिलेगा टाटा की जिप्ट्रोन टेक्निलोजी के साथ में साथ में यह हमें 400 किलो मिटर से ज़्यादा की रिंज निकाल के देगा और यह फास चार्ज सपोर्टिड रहने वाला है पैटरोल में इस काड़ी के अंदर हमें एक 1.5 लिटर फोर्स लेंडर टर्बो पैटरोल इंजिन प्रोवाइट करवाया जाएगा जो कि हमें 150 HP के आसपास की पावर निकाल के देगा यह पैटरोल इंजिन फिलाहल टेस्टिंग के अंदर चल रहा है और यह इंजिन हमें जल्द ही टाटा हैरियर और साफारी के अंदर देखने के लिए मिलने वाला है लास्टली इस गाड़ी के अंदर हमें डीजल में 1.5 लिटर फोर्स लेंडर टर्बो डीजल इंजिन प्रोवाइट करवाया जाएगा जो की हमें 108 BHP की पावर निकाल के देगा और 260 Nm का टीक टॉर्क टाटा कर्व का XTA डिजाइन काफी जादा फ्यूचरिस्टिक और एरो डाइनमिक बनाया गया है वहीं इंटियर में भी इस गाड़ी के अंदर हमें काफी सारे बड़िया फीचर्स देखने के लिए मिलेंगे बड़ी इंफोटेन्मेंट, बड़ा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, बड़ा पैनरामिक सन्रूफ और साथ हमें और भी कई सारे लेटस्ट इंटियर फीचर्स इस गाड़ी के अंदर आएंगे